हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। वीके कंपटीशन क्लासेस में आपका हार्दिक स्वागत है। bsc के सभी स्टूडेंट्स को मेरा नमस्कार। बहुत दिनों से bsc के स्टूडेंट्स कमेंट कर रहे थे कि हमारे लिए सर maths की सीरीज स्टार्ट कीजिए, क्योंकि maths में बहुत प्रॉब्लम जा रही है और यूट्यूब पर हिंदी मीडियम में क्लासेस प्रोवाइड नहीं हो पा रही हैं। तो उसको देखते हुए हमने maths की सीरीज स्टार्ट की है। और सबसे पहले हम bsc final year जो maths paper थर्ड है वह चैप्टर फर्स्ट से लेकर लास्ट तक जाएँगे और फुल डिटेल में, साथ ही सिर्फ जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं जो आपके पेपर में लगभग आती ही हैं उन्हीं को कवर करेंगे और हिंदी में ही रहेगा। सारी डेफिनेशन, सारे important क्वेश्चन और इम्पोर्टेंट जो डायग्राम या जो फॉर्मूला है उनको बताया जाएगा। तो आप इस चैनल पर बने रहें और कमेंट के द्वारा बताइए कि आपको किस चीज़ की ज़रूरत है। ये बेसिकली हमने सिर्फ आपके लिए बनाया है, साथ में ये रिटर्न डाउन मैंने अभी किया है आपके लिए, क्योंकि मैंने तो फाइनल ईयर कंप्लीट कर ली है तो मुझे तो ज़रूरत नहीं है। लेकिन जो स्टूडेंट परेशान हो रहे थे maths के कारण, उनके लिए मैंने जो दूसरों से नोट्स मंगाए थे उनको दोबारा रिटर्न कर रहे हैं और आपके लिए वीडियो प्रोवाइड कर रहे हैं। आशा करते हैं आप इसे सराहेंगे। तो चलते हैं चैप्टर फर्स्ट पर। चैप्टर फर्स्ट का नाम है डिफाइन इक्विवेलेंस रिलेशन। समतुल्यता, जो समतुल्यता नियम है, तुल्यता संबंध है, उनके बारे में जानना है। इस चैप्टर से एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट लिख लीजिए, एक क्वेश्चन आएगा, वो है तुल्यता नियम को समझाइए। ये क्वेश्चन नहीं आएगा तुल्यता नियम क्या है, एक क्वेश्चन दिया जाएगा और प्रूव करने को कहा जाएगा कि क्या यह तुल्यता है, संबंध को प्रदर्शित करता है कि नहीं। तो हम आगे चलकर बताएँगे कि तुल्यता को आप कैसे प्रूव करेंगे, लेकिन पहले आज बेसिक समझेंगे, तुल्यता नियम को जानेंगे, उसकी कंडीशन को जानेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। रिलेशन, संबंध क्या है? माना ए व बी दो अरिक्त समुच्चय हैं। अरिक्त समुच्चय जिनके अंदर कुछ कॉम्बिनेशन होते हैं, अरिक्त समुच्चय है, तब ए से बी में संबंध को किससे निरूपित करते हैं? आर से। शॉर्ट फॉर्म है आर, आर शॉर्ट फॉर्म, तथा निम्नानुसार परिभाषित करते हैं। देखिए ये है संबंध का फॉर्मूला, आर इक्वल टू ये कोष्टक में X Y epsilon A cross B, epsilon मतलब ए क्रॉस बी का ये क्या है, अवयव है, और such that X related to Y, ये इसको पढ़ा जाता है एक्स आर वाई, मतलब X related to Y. Epsilon का अर्थ होता है अवयव होना, तो ये आर का संबंध है। इसको, इसको समझने आप इस प्रकार समझ सकते हैं कि ए क्रॉस बी में जो अवयव हैं वो एक्स वाई इसके ए क्रॉस बी के अंदर आते हैं। ठीक है, जैसे हमने लिख दिया है A cross B equal to one two three four five और यहाँ लिख दिया वन और टू, तो वन और टू ए क्रॉस बी के अंतर्गत आएँगे। ओके, अब एक एग्जाम्पल के द्वारा इस रिलेशन को समझ लेते हैं। तो आइए चलते हैं एग्जाम्पल को देखते हैं।
ये बेसिक बेसिक एग्जाम्पल है सिर्फ आपको समझाने के लिए, क्योंकि एक बार आपका बेस बन जाएगा तो फिर आपको प्रॉब्लम नहीं जाएगी। तो देखते हैं, माना A equal to one three, B equal to two three, ये अवयव है, ये ए के अवयव हैं, ये बी के अवयव हैं। तो ए क्रॉस बी क्या होगा, वन और टू, वन और थ्री, थ्री और टू और थ्री और थ्री। ये क्या है, A cross B. A cross B में ये पूरे अवयव आ जाएँगे, ठीक है। अब हमको बताना है कि आर ए से बी में कोई संबंध है जो निम्नानुसार परिभाषित है। अब हमने कंडीशन दे दी, पहली कंडीशन है आर वन, आर वन में लेस देन की कंडीशन दे दी, मतलब पहला अवयव दूसरे अवयव से कैसा होगा, छोटा। तो आर वन में ए क्रॉस बी के अवयव आएँगे, लेकिन जो लेस देन की कंडीशन को क्या करेंगे, फॉलो करेंगे। जैसे वन टू, वन टू से छोटा है तो वन टू आ गया, वन थ्री से छोटा है तो वन थ्री आ गया, लेकिन थ्री टू से छोटा नहीं है तो इसलिए थ्री टू नहीं आया, और थ्री थ्री के थ्री थ्री से छोटा हो ही नहीं सकता तो वो भी नहीं आया। तो आर वन का रिलेशन बना लेस देन के लिए, ग्रेटर देन के लिए क्या बनेगा, थ्री टू से बड़ा है तो वो आ गया, तो ये ग्रेटर देन के लिए बन गया। और तीसरा है R three equal to equal to में थ्री और थ्री आ गया। तो ये तीन रिलेशन बने हैं। तो इससे आपको सिर्फ ये समझना है कि ए क्रॉस बी कैसे निकालते हैं, एक बात। दूसरी बात, आपको रिलेशन में क्या कंडीशन दी गई है, जो कंडीशन दी गई है उसके अनुसार आपको रिलेशन बनाना है। टेंशन नहीं लीजिएगा, ये थोड़ी स्टार्टिंग है तो आपको थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे आपको बिल्कुल पूरे अच्छे तरीका से समझ में आ जाएगा। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं, सबसे इम्पोर्टेंट जो टॉपिक का टॉपिक है उसको समझेंगे। तो आइए अब हम समझेंगे तुल्यता संबंध को। इसको बहुत अच्छे से याद रखना है, क्योंकि ये कर लिया तो जो पहला क्वेश्चन है चैप्टर वन का वो बन जाएगा आप पर, और हंड्रेड परसेंट कह रहे हैं ये आएगा ही आएगा। ये क्वेश्चन ये नहीं आएगा कि परिभाषा पूछेंगे, क्वेश्चन दिया जाएगा उसको प्रूव करना पड़ेगा। लेकिन क्वेश्चन को प्रूव कब कर पाओगे, जब आप पर ये तुल्यता संबंध बनता हो कि कौन कौन सी कंडीशन फॉलो की जाती है। तो माना समुच्चय ए में एक संबंध आर है, तब आर समतुल्य या तुल्यता संबंध तभी होगा जब वह निम्न तीन शर्तों को पूरा करता हो। तीन कंडीशन दी गई होंगी आपको, तीन। कौन कौन, एक तो स्वतुल्य हो, दूसरा सममित हो, और तीसरा क्या हो, संक्रामक हो। अगर तीन कंडीशन फॉलो कर रहा है, स्वतुल्य है, सममित है, संक्रामक है, तो वो क्या है, तुल्यता संबंध को फॉलो करेगा। अब आपके मन में आ गया अगर एक या दो कर रहा हो कंडीशन लेकिन तीसरी नहीं कर रहा हो तो क्या वो तुल्यता होगा, तो जी नहीं। जब वो तीनों कंडीशन को फॉलो करेगा तभी वह तुल्यता नियम को, तुल्यता संबंध होगा, अन्यथा वो तुल्यता संबंध नहीं होगा। अब देखते हैं कि कंडीशन स्वतुल्य कब होगा। स्वतुल्य, स्व मतलब होता है क्या, स्वयं, तुल्य मतलब समान। जब स्वयं स्वयं के समान हो, अर्थात ए ए के समान हो, ए रिलेटेड टू ए। जैसे अभी पिछला एग्जाम्पल में हमने थ्री थ्री दिखाया था तो तीन तीन के समान है, तो वही स्वतुल्य है। ए ए का अवयव है और ए रिलेटेड टू ए और ए ए से संबंधित है, अर्थात ए ए एप्सिलॉन आर। वहां पर थ्री थ्री एप्सिलॉन आर था, तीन तीन आ रहा था। ऐसी उसी को जो जब परिभाषा में लिखते हैं तो X Y A A A B C इन द्वारा परिभाषित करते हैं। तो A A epsilon R for every, ये फॉर एवरी कैसे, for every A epsilon A capital A. तो स्वतुल्य समझ में आया? स्वतुल्य अलग अलग कीजिए, स्व मतलब स्वयं, तुल्य मतलब समान। जब कोई स्वयं के समान हो तो वो क्या है? स्वतुल्य। दूसरा देखते हैं आर सममित हो, अर्थात पहले दूसरी कंडीशन है कैसा होना चाहिए? सममित, दूसरे के समान होना चाहिए। सममित, सम मतलब समान दूसरे के, ए रिलेटेड टू बी। अब जे ए और बी की जगह पर कोई भी संख्या आ सकती है, ए रिलेटेड टू बी तो बी रिलेटेड टू ए। अर्थात अगर कोई एग्जाम्पल है उसमें एक और दो दिया गया समुच्चय के अंदर, तो उसमें दो और एक भी होना चाहिए। अगर ए बी एप्सिलॉन आर है तो बी ए एप्सिलॉन भी क्या होगा? आर होगा। तो वो क्या है? सममित है। दूसरी कंडीशन फॉलो हुई, दो दो संख्या दी हुई है और दोनों एक दूसरे से क्या है? रिलेशन में है, तो वो क्या है? सममित है। लास्ट थर्ड क्या है? आर संक्रामक हो। संक्रामक कब होगा? जब ए बी से संबंधित है, बी सी से संबंधित है, तब ए किससे संबंधित होगा? सी से संबंधित होगा। जैसे एक दो से संबंधित है, दो तीन से संबंधित है, तो जो एक है वो तीन से संबंधित होना चाहिए। अगर ये कंडीशन फॉलो कर रहा है तो वो क्या है? संक्रामक है। और जब ये तीनों कंडीशन फॉलो करेगा, अर्थात वो स्वतुल्य भी होगा, वह सममित भी होगा, वह संक्रामक भी होगा, तो वो क्या है? तुल्य। हम कह सकते हैं कि अतः दिया गया संबंध आर तुल्यता संबंध को तुल्यता संबंध दर्शा रहा है, इति सिद्धम। तो इसको आप अच्छे से देख लीजिएगा, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। देखिए हम आपके लिए मेहनत कर रहे हैं, नोट डाउन हम कर रहे हैं, जबकि हमारे लिए इसकी आवश्यकता नहीं है, ये सिर्फ आपके लिए आवश्यकता है। हमारी इतनी आवश्यकता है क्योंकि हमने चैनल बनाया है, उस पर अपलोड करेंगे तो एक स्वार्थ तो सबका रहता है, तो मेरा भी स्वार्थ है कि चैनल अच्छे से बनेगा, बढ़ेगा, और आपका आपके लिए हित में है क्योंकि आपको इसकी ज़रूरत है। तो आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा, अच्छे से समझिए। और अभी ये सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं हम, तो धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे। कमेंट्स करिए अगर कोई प्रॉब्लम हो तो। Okay, thank you so much.